किसी भी मरीज को अगर ये लक्षण हैं या रिस्क फैक्टर्स हैं मोटापा के या चलने में सांस फूलना या सीने में दर्द होना, तो उसके लिए सबसे पहला टेस्ट जो हम लोग करते हैं वो एक इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम होता है, ecg, जो हृदय की इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी को रिकॉर्ड करता है। उससे हमें काफ़ी हद तक काफ़ी मदद मिलती है। उसके बाद जो दूसरा टेस्ट हम लोग करते हैं वो echocardiogram होता है, जो कि बहुत सिंपल 10-15 मिनट का टेस्ट होता है। ये हार्ट का अल्ट्रासाउंड होता है। इसमें हम हार्ट को, नॉर्मल हार्ट को हम स्क्रीन पे देख के उसके वाल्व्स और उसके मसल्स का पता लगा लेते हैं। तीसरा टेस्ट उसके बाद हम लोग करते हैं सिंपल ट्रेडमिल टेस्ट। उसमें हम मरीज को एक ट्रेडमिल पे चलवाते हैं और ये देखते हैं कि चलते समय जो सिम्टम्स मरीज को होते हैं उस समय ecg में क्या परिवर्तन आते हैं और उस ecg की चेंजेस के आधार पे हम डायग्नोज करते हैं कि ये हार्ट का डिजीज़ है या किसी और का। जब अगर इन तीन टेस्ट्स में हमें कुछ प्रॉब्लम मिलती है तब हम मरीज को आगे कोरोनरी एंजियोग्राफी के लिए बोलते हैं, जो कि अगेन बहुत सिंपल टेस्ट है। इसमें टेबल पे सिर्फ 10 या 15 मिनट लगते हैं, पेशेंट को बेहोश नहीं किया जाता और रिस्क जो है वो बहुत कम ना के बराबर होता है।